दोस्तों, वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को अक्षय तृतीया त्यौहार मनाया जाता है। इस वर्ष अक्षय तृतीया 3 मई को मनाई जाएगी। हिंदू मान्यताओं के अनुसार अक्षय तृतीया तिथि को ही सतयुग और Tretayuga का प्रारंभ हुआ था। Dwapar Yuga का अंत भी इसी दिन हुआ था और अक्षय तृतीया को ही कलयुग का प्रारंभ हुआ था, इसलिए इसे युगादि तिथि भी कहा जाता है। इस दिन किसी भी मुहूर्त में विवाह, सगाई, मुंडन आदि शुभ कार्य किए जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि अक्षय तृतीया के दिन किए गए काम कई गुना फल प्रदान करते हैं। इस दिन सोना खरीदने का खास महत्व है। इस दिन सोना खरीदने से घर में सौभाग्य, समृद्धि, शांति और सुख आता है। घर के लोगों की तरक्की होती है। इस दिन घर में आने वाला धन कभी क्षय नहीं होता और उसमें कभी कमी नहीं आती। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा भी की जाती है, जिससे घर में धन, वैभव और प्रसन्नता बनी रहे। इस दिन भगवान विष्णु के चरणों से धरती पर माता गंगा अवतरित हुई थी। इसी दिन भगवान विष्णु ने भगवान परशुराम जी का अवतार भी लिया था। दोस्तों, कलयुग के नकारात्मक प्रभाव से बचने के लिए इस दिन भगवान विष्णु की उपासना करके दान अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से निश्चय ही अगले जन्म में समृद्धि, ऐश्वर्य व सुख की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस वर्ष 3 मई 2022 को अक्षय तृतीया मनाई जाएगी। पूजन का मुहूर्त है 3 मई सुबह पाँच बजकर उनतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर अठारह मिनट तक। अवधि है छः घंटे उनतालीस मिनट की। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों और परिजनों से ज़रूर शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।